चतरपूर के बागेश्वर धाम में हर वर्ष की भातीस वर्ष भी महाशिवरातरी परवपर एक मार्च को 108 कन्याओं के सामुईक विवा है तो कारिकरम आजित क्या जा रहा है इस वर्ष का आजिन इसलिए भी अनुका है क्योंकि इस सामुईक विवा में करीब एक दर्जन ऐसी कन्याओं है जो अपने पिता को खो चुकी है ऐसी कन्याओं के उपर भागिश्वर धाम का आशिवाद है आजन में प्रख्यात सत्थ बालक योगित श्वरदास महाराज बदीनाद धाम प्रख्यात कतावाचक डक्टर श्वाम सुंदर पारशर तुलसी पीट के उत्रादिकारी रामचंद्र दास जैभहिया संस्कृती मंत्री उशेठाकूर, पी डबल्यूडी मंत्री गौपाल भारगफ के अलावा जिले के विधायक गन कन्याओं का आशिवाद देने शामिल हो रहे हैं लाखों लोगों के आस्ता के केंद्र भागिश्वर धाम में पिछले तीन वर्षों से गरीब असाय कन्याओं की विवा किये जाते हैं शायद देश का यह पहला इस्तान होगा जहां वर्ष भर आने वाली मंदीर की चडोतरी को कन्या विवा के लिए समर्पित किया जाता है बागिश्वर धाम, पिटादिश्वर, पंडित, धिरेंद्र, क्रश्ण, शास्त्री, गरीब और बैसाहरा कन्याओं का धुम धाम से विवा करने के लिए आतूर रहते हैं इस बार 108 कन्याओं के विवा है तूर जो पंजयन हुए उन में से एक एसी बेटी है जो अपने माता पिता को खोड़ चुकी है छतरपूर के कड़ा की बर्या में रहने वाली नेहा अनुरागी के पिता जगतीश प्रसाद और माव शिमती गनेशी दोनों इस दुन्या में नहीं है इसके अलावा करीब एक गर्चोन ऐसी कन्या है चुनके पिता इस संसार सागर को छोड़ कर चले गए है सामुईक विवा बीतरी दुमदाम से किया जाता है कि गरीब बेटिया ऐसा महसूस करती है कि जैसे वे अपने घर से ही विदा हो रही है माता बिता का साया सीर से उठने के बाव जूर भागिश्वर धाम का आशिवात बेटियों के साथ है बीगी पलकों से एक मार्च महाशिवरात्री पर बेटियों को विदा किया जाएगा विद्वान पंडितों के वेदिक मंत्रों चार के साथ पाड़ी ग्रहन संसकार संपन कराये जाएंगे यह मिलेगी वर्वदू को ग्रहस्ती पागिश्वर धाम में होने वाली विशाल सामोई कन्या विवा में प्रत्यक चोड़े को 121 बरतन सामगरी शामिर है चतरपूर से भरत यादव की ये रिपोर्ट